Guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। सो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Axis Nasdaq 100 F O F N F O के बारे में। जी हाँ, तो गाइस काफ़ी टाइम बाद में किसी एएमसी ने यहाँ पे यूएस के मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए एक एनएफओ यहाँ पे लॉन्च किया है और ये सही में बहुत ही बढ़िया टाइम है यहाँ पे यूएस के मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि यूएस का मार्केट अपने आप में जो है एक तरह से लो टाइम के ऊपर आ चुका है। सो गाइस आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि क्या इस एनएफओ के अंदर आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्या इस म्यूचुअल फंड के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि सेबी का रिसेंटली यहाँ पे रूल आया था और काफ़ी सारे जो म्यूचुअल फंड जैसे कि motilal oswal जो नैस्डैक 100 यहाँ पे ऑफर कर रहे थे, उन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है बंद कर दी है और उनके ऊपर एक लिमिट लगा रखी है सबके ऊपर ही, सारी एएमसी कंपनी के ऊपर ही, कि आप एक लिमिट के बियॉन्ड यहाँ पे जो है फॉरेन स्टॉक्स वगैरह के अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकते। ये रिटेल इन्वेस्टर के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है जो I N D money और वेस्टेड जैसी एप्लीकेशन के थ्रू यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। ये केवल म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर के लिए बेसिकली एप्लीकेबल है। तो म्यूचुअल फंड जो हाउसेस होते हैं वो एक बियॉन्ड लिमिट के यहाँ पे ऊपर जो है फॉरेन के स्टॉक्स वगैरह में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। चलिए गाइस बात करते हैं कि ये एक्सिस का जो नैस्डैक FOF है आखिर वो है क्या। देखिए जैसे आपको सिंपली नाम से पता चल रहा है कि ये सिंपली एक Index Fund है जो कि नैस्डैक 100 को यहाँ पे ट्रैक करेगा। नैस्डैक का सिंपली मतलब ये होता है जैसे हमारे इंडिया के अंदर निफ्टी चलता है, आप निफ्टी में आप क्या, कैसे 50 कंपनियां होती है, तो नैस्डैक में क्या होता है, नैस्डैक में टोटल 100 कंपनीज है। जैसे आप लिस्ट देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे एप्पल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, अमेजॉन, टेस्ला, मतलब यूएस की सारे के सारे जो टेक जाइंट्स है वो सारी कंपनियां हो गई। तो टॉप इसके अंदर 100 लेवल की कंपनीज होती है। अब गाइस होता क्या है, ये वाले जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं जिसके भी आगे FOF लिखा होता है, यानी कि फंड्स ऑफ फंड्स। अब गाइस हुआ क्या, आप यहाँ पे एक्सिस को मान लीजिए एक्सिस को दस हज़ार रुपये देंगे तो एक्सिस क्या करेगा, आपके उन आईएनआर को डॉलर के अंदर कन्वर्ट करेगा और उसके बाद में एक्सिस जो है यूएस के अंदर जो ईटीएफ चल रहे हैं, जो इंडेक्स ईटीएफ चल रहे हैं, उसके अंदर यहाँ पे सिंपली इन्वेस्ट करता है। सो गाइस अभी राइट now यहाँ पे एक्सिस ने जो है तीन ईटीएफ का यहाँ पे नाम दे रखा है, जैसे आप नीचे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं। एक है आई शेयर नैस्डैक 100 ईटीएफ, एक है इन्वेस्को का ई ट्रिपल क्यू है और एक है एक्स ट्रैकर नैस्डैक 100 ईटीएफ। तो इन तीनों ईटीएफ के अंदर आप जो भी यहाँ पे पैसा डालेंगे इस एनएफओ के अंदर, वो सिंपली यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा और ये तीनों ही ईटीएफ यहाँ पे जो है नैस्डैक 100 को ट्रैक करते हैं। लेकिन गाइस इन म्यूचुअल फंड की प्रॉब्लम क्या होती है ना, यहाँ पे आपको दो बार एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे बियर करना पड़ता है। फॉर एन एग्जाम्पल इस एनएफओ की बात करो तो जो इसका एक्सपेंस रेशियो निकल के आ रहा है वो अराउंड 2.25% के आसपास आ रहा है। अब गाइस यहाँ पे क्या होता है, एक तो आपको एक्सिस एएमसी को यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो देना है, उसके साथ में ये लोग जिस ईटीएफ के अंदर इन्वेस्ट करेंगे उसका भी एक अलग से एक्सपेंस रेशियो होता है जो अल्टीमेटली यहाँ पे इन्वेस्टर को ही बॉन्ड करना पड़ता है। और गाइस इसी तरह के FOF के अगर मैं कंपैरिजन में बात करूँ नैस्डैक के अंदर, तो हमारे इंडिया के अंदर तीन म्यूचुअल फंड्स और है, जिसके अंदर नावी का नैस्डैक 100 FOF है, आदित्य बिरला सन लाइफ का नैस्डैक 100 FOF है और कोटक 100 FOF है। तो अगर आप इनके यहाँ पे रिटर्न्स कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैकिंग एरर देखने को मिल सकता है। जैसे देखिए मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहूंगा। सो गाइस आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के सामने मैंने क्या किया है, सिंपली यहाँ पे नैस्डैक का कॉम्पोजिट ले लिया है और उसके कंपेयर में मैंने यहाँ पे नावी का नैस्डैक 100 FOF और कोटक का NASDAQ 100 FOF ले रखा है। अब गाइस ये लोग जिस ईटीएफ के अंदर इन्वेस्ट करते हैं वो भी नैस्डैक को ट्रैक करता है। तो जैसे अगर आप देखेंगे एक साल के अंदर नैस्डैक का जो कंपोजिटेड है वो 24% से गिरा है। तो इसके कंपेयर में आप नावी का NASDAQ 100 देखेंगे, कोटक का NASDAQ 100 देखेंगे तो यहाँ पे 16% है और ये जो है 14% है। तो इनके बीच में आप जो परसेंटेज का गैप देख रहे हैं अल्टीमेटली बेसिकली वो ट्रैकिंग एरर कहलाता है। तो गाइस यहाँ पे आप ऐसा नहीं कह सकते कि अगर कल यूएसए का मार्केट जो है अगर दो परसेंट से गिरा है तो मैंने जिस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट किया है वो भी दो परसेंट से गिरेगा। वो गाइस तभी पॉसिबल है जब आप I N D money या वेस्टर जैसी ऐप के थ्रू डायरेक्टली ईटीएफ के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन अगर आप एक इंडियन म्यूचुअल फंड के रूट के थ्रू आप जा रहे हैं यूएस के मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, तो यहाँ पे आपको जो है ट्रैकिंग एरर डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा, फिर चाहे वो ईटीएफ हो या फिर म्यूचुअल फंड्स हो। गाइस मैं बात करूँ एक लॉन्ग टर्म होराइजन पीरियड को लेके कि मान लीजिए अगर मैं पाँच साल के रिटर्न की बात करूँ तो नैस्डैक ने 67% का यहाँ पे रिटर्न जनरेट करके दिया है, वहीं पे निफ्टी फिफ्टी ने हमारे 70% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो गाइस अभी भी मार्केट गिरने के बाद में भी स्टिल इसका सेवेंटी सिक्सटी सेवन परसेंट का रिटर्न जनरेटेड है, जबकि अगर आप उससे पहले देखेंगे तो यहाँ पे इंडिया के मार्केट के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा इसने रिटर्न जो है जनरेट करके दिए थे। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म होराइजन को लेके चल रहे हो तो मान लो अगर आपको 67% भी नहीं मिला, एटलीस्ट आपको 60% भी मिल गया, अगर आप एक म्यूचुअल फंड के रूट के थ्रू चलते हो तो डेफिनेटली गाइस आपको यहाँ पे जो फॉरेन के NASDAQ 100 FOF होते हैं उसके अंदर डेफिनेटली यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। सो गाइस अगर मैं कंक्लूजन की बात करूँ तो यार मुझे लगता है आपको एक्सिस के इस एनएफओ को यहाँ पे इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि एक्सपेंस रेशियो वाइज भी देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा है एज कंपेयर टू मार्केट में ऑलरेडी जो NASDAQ 100 के FOF चल रहे हैं। तो अगर आपको सेलेक्ट करना ही है तो ऑलरेडी जो रनिंग में है उनमें से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके ऊपर भी अगर आप कंफ्यूज है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं एक सेपरेट आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगा कि अगर आप म्यूचुअल फंड के थ्रू यूएस मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए कौन सा यहाँ पे बेस्ट म्यूचुअल फंड साबित हो सकता है। तो मेरा फाइनल कंक्लूजन यही है कि एक्सिस का NASDAQ 100 FOF यहाँ पे आपको इग्नोर करना चाहिए। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.